हेलो गाइस, मेरा नाम है HIMANSHU और आप देख रहे हैं WRESTLEALERT. सो गाइस, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमें WrestleMania पैंतीस में यूनिवर्सल चैंपियनशिप के लिए सेथ रॉलिंस और ब्रॉक लेसनर के बीच मैच देखने को मिलेगा। और गाइस, इसी के रिलेटेड एक अपडेट निकल कर आई है कि आखिर कौन जीतने वाला है इस मैच को। तो गाइस, इसके बारे में बात करने से पहले मैं आप सबको जॉन सीना के रिटर्न से रिलेटेड अपडेट, इसके अलावा क्या रही इस वीक की स्मैकडाउन लाइव की व्यूअरशिप, इन सब चीजों के बारे में बताना चाहता हूं। तो गाइस, इन सब अपडेट्स में हम सबसे पहले बात कर लेते हैं इस वीक के स्मैकडाउन लाइव की व्यूअरशिप के बारे में। तो गाइस, हम सब ने देखा ही था कि इस वीक का स्मैकडाउन लाइव का एपिसोड काफी ज्यादा अच्छा और शॉकिंग रहा, क्योंकि यहाँ पर हमें टाइटल चेंज भी देखने मिला, क्योंकि हम सब ने देखा ही कि समोआ जो बन चुके हैं हमारे न्यू यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन। इसके अलावा बैकी लिंच और शार्लेट फ्लेयर के बीच एक जबरदस्त ब्रॉल भी देखने को मिली। लेकिन बात करें कि इस वीक की स्मैकडाउन लाइव को उनके व्यूअरशिप में घाटा हुआ या फिर फायदा, तो गाइस इस वीक स्मैकडाउन लाइव को उनके व्यूअरशिप में हो चुका है फायदा, क्योंकि गाइस जहां पर पिछले वीक की स्मैकडाउन लाइव की व्यूअरशिप थी two point one five zero million viewers, वो अब बढ़कर हो चुकी है two point one five five million viewers. यानी कि गाइस कह सकते हैं कि पिछले वीक के मुकाबले स्मैकडाउन लाइव की व्यूअरशिप ज्यादा हाई नहीं गई, बट कम से कम डाउन तो नहीं गई। सो गाइस, ये तो थी इस वीक की स्मैकडाउन लाइव की व्यूअरशिप। अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट अपडेट के बारे में जो कि जुड़ी है जॉन सीना के रिटर्न से। तो गाइस, आप सबको बता दूं कि ऐसे रूमर्स निकल कर आ रहे हैं कि जॉन सीना अपना जल्दी ही रिटर्न करने वाले हैं स्मैकडाउन लाइव के एपिसोड में और वो चैलेंज कर देंगे यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के लिए समोआ जो को, जिसके बाद हमें इन दोनों के बीच मैच देखने को मिलेगा WrestleMania पैंतीस में। और आप सब यही सोच रहे होंगे कि ये रूमर कहां से आए, तो गाइस आप सब देख ही रहे होंगे कि स्मैकडाउन लाइव के एपिसोड में जब R Truth United State champion थे तो वह बार बार जॉन सीना का नाम मेंशन कर रहे थे, जिसके वजह से गाइस ये रूमर्स निकलकर आने लगे कि जॉन सीना हमें जल्दी ही अपना WWE में रिटर्न करते हुए दिखेंगे, जिसके बाद वो WrestleMania पैंतीस के लिए चैलेंज कर देंगे समोआ जो को उनके यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप के लिए। और गाइस अब यहाँ से कह सकते हैं कि जॉन सीना का या कहे उनके फैंस के लिए ये गुड न्यूज है। तो गाइस ये तो थी जॉन सीना के रिटर्न से रिलेटेड अपडेट। अब बात कर लेते हैं अपने नेक्स्ट एंड लास्ट अपडेट के बारे में, जो कि है कि आखिर कौन जीतने वाला है यूनिवर्सल चैंपियनशिप का मैच जो कि होने वाला है WrestleMania पैंतीस में the beast incarnate Brock Lesnar versus the architect Seth Rollins के बीच। सो गाइस, जैसा कि आप सब जानते हैं, ब्रॉक लेसनर पहले लंबे टाइम से चैंपियन बने हुए थे, बट समर स्लैम में रोमन रेंस ने ब्रॉक लेसनर को यूनिवर्सल चैंपियनशिप के मैच में हरा दिया था और वो बन गए थे न्यू यूनिवर्सल चैंपियन। जिसके बाद गाइस हम सब लगभग दो महीने बाद देखते हैं कि रोमन रेंस को लुकीमिया के वजह से अपनी टाइटल रिलिंक्विश करनी पड़ी थी, जिसके बाद फिर से क्राउन जूल में हुए वैकेंट यूनिवर्सल चैंपियनशिप के मैच में ब्रॉक लेसनर ने हरा दिया ब्रॉन स्ट्रोमन को और वो बन गए न्यू यूनिवर्सल चैंपियन। और गाइज इसके बाद सारे ही WWE फैंस काफी ज्यादा डिसअपॉइंट हो गए, क्योंकि उन्हें फिर से यूनिवर्सल चैंपियनशिप रेगुलर देखने को नहीं मिलेगी। बट जब से सेथ रॉलिंस ने रॉयल रंबल ट्वेंटी नाइनटीन का मैच जीता है तब से सभी यही उम्मीद लगाए बैठे हैं कि WrestleMania पैंतीस में यूनिवर्सल चैंपियनशिप के मैच में सेथ रॉलिंस हरा देंगे ब्रॉक लेसनर को और वो बन जाएंगे फर्स्ट एवर यूनिवर्सल चैंपियन, जिसके बाद हमें रेगुलर बेसिस पर मंडे नाइट रॉ के एपिसोड में यूनिवर्सल चैंपियनशिप देखने को मिलेगी। बट गाइज ये न्यूज हो सकती है सेथ रॉलिंस के फैंस के लिए काफी बुरी खबर, क्योंकि गाइज इस यूनिवर्सल चैंपियनशिप के मैच में हार सकते हैं सेथ रॉलिंस। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए गाइज आप सबको पता ही होगा कि WWE की सऊदी अरेबिया के साथ दस सालों की डील साइन हुई है और इस बार मई के महीने में या कहे थ्री मई को होने वाला है सऊदी अरेबिया में WWE का लाइव इवेंट। और गाइस वहां के जो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट है वो चाहते हैं कि ब्रॉक लेसनर आए सऊदी अरेबिया में एज अ यूनिवर्सल चैंपियन और इसके लिए सऊदी अरेबिया WWE को काफी ज्यादा रकम पे करने के लिए भी तैयार है। और आप सब जानते ही है कि WWE को जहां प्रॉफिट होता है वो वहीं जाती है, जिसकी वजह से गाइस हम सब देख भी रहे हैं कि इस मैच के लिए बिल्कुल भी अब हाइप तैयार नहीं हो रही, क्योंकि हमें Seth Rollins and Brock Lesnar सिर्फ एक ही बार हमें आमने सामने आते हुए दिखे हैं। इसलिए गाइस अगर इस मैच के लिए अब आने वाले टाइम में ज्यादा हाइप क्रिएट नहीं होती है तो हम सबको समझ जाना चाहिए कि WWE Brock Lesnar को एज अ यूनिवर्सल चैंपियन लेके जाना चाहती है सऊदी अरेबिया के इवेंट में। सो गाइस यही थे वो WrestleMania thirty five में होने वाले सेथ रॉलिंस और ब्रॉक लेसनर के मैच से रिलेटेड अपडेट। लेकिन गाइस आप सब मुझे कमेंट कर कर बताइए कि क्या आप भी बोर हो चुके हैं ब्रॉक लेसनर को एज अ यूनिवर्सल चैंपियन देखकर या फिर नहीं। इसके अलावा गाइस अगर वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को भी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ उसके बगल वाले बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर दीजिए। तो मिलते हैं गाइस अगली वीडियो में।